फाइनली मोटोरोला कंपनी ने अपना एक और नया smartphone Moto G64 5G को लॉन्च कर दिया। वही दूसरी तरफ रियलमी का लेटेस्ट में लॉन्च हुआ है स्मार्टफोन realme p1 5g। वैसे तो इन दोनों स्मार्टफोन की प्राइस में फोर थाउजेंड रुपीज़ का डिफरेंस देखने को मिल जाता है, क्योंकि एक तरफ moto G64 5G को चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में एट जी बी की रैम और one twenty eight G B storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। वही दूसरी तरफ रियलमी के पी वन फाइव जी को अट्ठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस में एट जी बी की रैम और two fifty six G B storage वाले वेरिएंट को बाई कर सकते हैं। दोनों स्मार्टफोन का अगर परफॉर्मेंस की बात करी जाए, जैसा कि आप सभी लोग जानते होंगे कि एक स्मार्टफोन के लिए उसका प्रोसेसर काफी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। जिस तरह इन दोनों स्मार्टफोन के प्राइस में डिफरेंस देखने को मिल जाता है, उसी तरह इन दोनों स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस और गेमिंग परफॉर्मेंस में भी डिफरेंस देखने को मिल जाता है, क्योंकि एक तरफ moto G64 5G में मीडियाटेक का डायमेंसिटी 7025 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, जो कि फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज से कम के प्राइस में moto G54 5G पहला ऐसा स्मार्टफोन जिसमें आप लोगों को मीडियाटेक का ये प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ रियलमी के पी वन फाइव जी में मीडियाटेक का डायमेंसिटी सेवन जीरो फाइव जीरो का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। अगर इन दोनों स्मार्टफोन के अंततः स्कोर की बात करी जाए तो एक तरफ रियलमी के पी वन फाइव जी का जो अंततः स्कोर निकल के आता है वो सिक्स लैक्स फाइव थाउजेंड निकल के आता है। वही दूसरी तरफ moto G64 5G का जो अंततः स्कोर निकल के आता है फोर लैक्स नाइन्टी सिक्स थाउजेंड निकल के आता है। अगर आप लोग भी इन दोनों में से किसी स्मार्टफोन को खासकर गेमिंग के लिए लेने के लिए सोच रहे हो तो इन दोनों स्मार्टफोन के जी एफ एक्स स्कोर यानी गेमिंग स्कोर को जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है। जब इन दोनों स्मार्टफोन में थर्टी मिनट तक गेम को प्ले किया गया तो एक तरफ moto G64 5G का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है वो थ्री थाउजेंड सेवन हंड्रेड निकल के आता है। वही दूसरी तरफ रियलमी के पी वन फाइव जी का जो गेमिंग स्कोर निकल के आता है फोर थाउजेंड सिक्स हंड्रेड निकल के आता है। तो एक बात तो क्लियर हो गया, अपने अपने प्राइस में इन दोनों स्मार्टफोन में काफी अच्छा गेमिंग प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन का अगर डिस्प्ले सेगमेंट की बात करी जाए, जिस तरह इन दोनों स्मार्टफोन की प्राइस में डिफरेंस देखने को मिल जाता है, उसी तरह इन दोनों स्मार्टफोन की डिस्प्ले की क्वालिटी में भी डिफरेंस देखने को मिल जाता है। एक तरफ moto G64 5G में सिक्स पॉइंट फाइव इंच की फुल एच डी प्लस पांच होल वाली I P S display देखने को मिल जाती है। डिस्प्ले में कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास थ्री का प्रोटेक्शन देखने को मिल जाता है और डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ रियलमी के पी वन फाइव जी में सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंच की full H D plus AMOLED display देखने को मिल जाती है और डिस्प्ले की अच्छी स्मूथनेस के लिए वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जो कि डिस्प्ले की क्वालिटी काफी ज्यादा बेटर रियलमी के पी वन फाइव जी में देखने को मिल जाती है। स्मार्टफोन का अगर कैमरा सेगमेंट की बात करी जाए तो कम प्राइस होने के बावजूद भी खासकर कैमरे के मामले में बेटर हो जाता है मोटो का G fifty four five G, क्योंकि फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज से कम के प्राइस से moto G fifty four five G के कैमरे में ओ I S का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, क्वाड पिक्सल टेक्नोलॉजी देखने को मिल जाती है, फिफ्टी मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है जिसका अपर्चर एफ वन पॉइंट एट अपर्चर देखने को मिल जाता है। बाकी का दूसरा कैमरा 8 मेगापिक्सल का मिल जाता है विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ। वहीं दूसरी तरफ Realme के P1 5G के भी बैक में डुअल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाते हैं। 50 मेगापिक्सल का मेन प्राइमरी कैमरा मिलता है जिसका अपर्चर f1.8 अपर्चर देखने को मिल जाता है। बाकी का दूसरा कैमरा 2 मेगापिक्सल का मिल जाता है विथ एलईडी फ्लैश लाइट के साथ, पर कैमरे में OIS का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता। वही दोनों स्मार्टफोन में आप लोगों को डुअल वीडियो रिकॉर्ड करने का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अगर सेल्फी कैमरे की बात करी जाए तो Moto G54 5G में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है जिसका अपर्चर f2.4 अपर्चर देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ Realme के P1 5G में भी 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है जिसका अपर्चर f2.45 अपर्चर देखने को मिल जाता है। वही एक तरफ Realme के P1 5G में UFS 3.1 का स्टोरेज टाइप देखने को मिल जाता है, जबकि Moto G54 5G में UFS 2.2 का ही स्टोरेज टाइप देखने को मिल जाता है। अगर ऑडियो फीचर की बात करी जाए तो Moto G54 5G का प्राइस कम है, फिर भी आप लोगों को डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, जबकि Realme के P1 5G में डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट देखने को नहीं मिलता। अगर स्मार्टफोन का अगर बैटरी सेगमेंट की बात करी जाए तो बैटरी के मामले में दोनों स्मार्टफोन के पास एडवांटेज देखने को मिल जाता है, क्योंकि एक तरफ Realme के P1 5G में 5000 mAh की ही बैटरी देखने को मिल जाती है, पर 45 वाट के सुपर वोक चार्जिंग के साथ USB टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही दूसरी तरफ Moto G64 5G में 6000 mAh की एक बड़ी बैटरी मिल जाती है, 33 वाट के टर्बो फास्ट चार्जिंग के साथ USB टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। सिक्योरिटी फीचर के लिए Moto G64 5G में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है, जबकि Realme के P1 5G में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाता है। तो अब बात करी जाए कि दोनों में से कौन सा स्मार्टफोन आप लोगों के लिए बेस्ट है। अगर आप लोग भी फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ से कम के प्राइस में एट जी बी रैम वाला नया फाइव जी ऑलराउंडर स्मार्टफोन लेने के लिए सोचे तो मोटो का जी five G fifteen thousand rupees से कम के प्राइस में वन ऑफ द बेस्ट है। पर अगर आप लोग एक अच्छे गेमिंग प्रोसेसर के साथ साथ बेस्ट क्वालिटी की डिस्प्ले वाला स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे, ज़्यादा फास्ट चार्जिंग वाला स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे, या फिर इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर वाला स्मार्टफोन लेने के लिए सोच रहे, तो आप लोगों को Realme के P1 5G की तरफ जाना चाहिए। वैसे तो ये दोनों स्मार्टफोन अपने अपने प्राइस में बेस्ट हैं।